इस pump से आप उपारा फुला सकते हों, एक फिल्म की डब्बी लें और उसकी निचली सतह में कैंजी से एक सुराख कर लें, जो एक दमकशी का सुराख होगा, इस तरह से इस DP का डखकर में सुराख बना लें और इस DP में एक और सुराख बना लें, जो इस pipe के stroke को पिट करने के इसके बाद 4 सम लंबा एक टेप लें और इसका चिपचिपा हिस्सा एक सम हिस्से को टेप पर ही चस्पा कर दे फिर गोनवाने हिस्से को इस डीपी पर इस तरह चस्पा करें कि टेप का 12 हिस्सा सुराक पर आए इसी तरह ये पट्टी खुलेगी बंध होगी एक किस्म का वॉल बन जाएगा इसी तरह से एक टेप को डखन के अंदर की तरफ चस्पा करें ये डिलेवरी वॉल बनाए आप देख सकते हैं ये डिलेवरी वॉल किस तरह खुलता बंध होता है ये एक तरह का वन वे ट्रैपिक बन जाता है दोनों वॉल बन जाने के बाद ढकन को डिपी पर लगा दे और इस काली डिपी को साथ आंटींच के साइकर ट्यूब में डाले साइकर ट्यूब जितना फिट बैठेगा आपका पंप उतना ही अच्छा बनेगा इसके बाद सपेड डिपी के दमकश वॉल को भी ट्यूब में दूसरी तरफ डाले आकिर में जो सपेड नली है इसके लिए इसके एक सिरे को गुबारे में डाले और एक रबर बैंट से कस कर बाले इस नली को काली डिपी के अंदर मजबूती से डाले अब आपका पंप तयार है दोनों हातों से रबर ट्यूब को दबाए छोड़े इस तरह का अमल आप बार बार दोहराए आपका गुबारा पूरी तरफ पुल जाएगा आप चाहें तो एक हाज से भी गुबारे को पुला सकते हैं अगर आप इस पंप को एक मग में डालें और उसे उपर नीचे दबाएं तो इस में से एक लंबी धान निकलेगी जो 15 फिट तक जाएगी